गाइज देखिए एक ट्रिक बताता हूँ irrigation इंजीनियरिंग की। गर्लफ्रेंड नहीं चाहिए, आपने थंबनेल में भी देखा होगा, गर्लफ्रेंड नहीं चाहिए। जी हाँ, इस एक सिंगल ट्रिक से आपके पंद्रह प्लस क्वेश्चन आपके मैं irrigation के कराऊंगा, सिर्फ दो तीन मिनट्स में देखिएगा। देखो इस स्टेटमेंट में गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं चाहिए, इसमें आपको चार चीज़ें याद रखनी है। इन चारों जो लेटर हैं इनके पहला अल्फ़ाबेट, इन चारों लेटर का जो पहला अल्फ़ाबेट है जी एफ एन सी, ये याद रख लीजिए। देखिए जी से हमारा बन गया गर्लफ्रेंड, एफ जी से गर्ल, एफ से फ्रेंड, एन से नहीं और सी से चाहिए, ठीक है, ये बन गया। अब देखो इनके साथ आपने irrigation requirement लगा देना है, G I R gross irrigation requirement, F I R field irrigation requirement, N I R net irrigation requirement और C I R consumptive irrigation requirement. आपको बता दूं कि सबसे ज़्यादा पानी हमें gross irrigation requirement में चाहिए, फिर फील्ड में, फिर नेट में, फिर कंजप्टिव में। तो ये चार चीज़ें याद रखिए। अब देखो यहाँ पे बताता हूँ आपको कंजप्टिव irrigation requirement होता है किसके बराबर है, क्योंकि ये क्वेश्चन तो आता ही आता है कि ये चार irrigation requirement का रिलेशन क्या है, तो इनका रिलेशनशिप क्या बन जाएगा। देखो यहाँ पे जी I R सबसे ज़्यादा, तो यहाँ पे देखिए जी I R में सबसे ज़्यादा पानी चाहिए, उससे कम चाहिए फील्ड irrigation requirement में, उससे कम चाहिए net irrigation requirement में, उससे कम चाहिए कंजप्टिव irrigation requirement में। तो यहाँ पे आप सिंपली याद रख सकते हो गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं चाहिए, तो आप इस ट्रिक को याद रख सकते हो। अब इनमें भी कई बार क्वेश्चन आता है कि कंजप्टिव irrigation requirement किसके बराबर होता है, तो कंजप्टिव irrigation requirement होता है crop का जो कंजप्टिव यूज़ होता है। देखो कंजप्टिव यूज़, अब कंजप्टिव यूज़ क्या होता है कि overall depth of water crop को कितनी चाहिए, वो माइनस यहाँ पे जो रेनफॉल से हमारी जो crop है उसको पानी मिलेगा, ठीक है। इफेक्टिव रेनफॉल कितनी हुई, आप इसको लिख सकते हो आर ई इफेक्टिव रेनफॉल, ठीक है। तो कंजप्टिव irrigation requirement में आ गया कि कितना पानी फसल को हमने खुद देना है, ओवरऑल पानी कितना चाहिए, उसमें से बारिश से कितना पानी मिल जाएगा, जो बचेगा वो हमें देना है, वो होता है कंजप्टिव irrigation requirement. अब net irrigation requirement किसके बराबर होता है, देखो इसको हम लेते हैं consumptive irrigation requirement plus leaching requirement. याद रखिएगा क्वेश्चन काफ़ी आते हैं कि net irrigation requirement किसके बराबर होता है, मैं आपको लास्ट में क्वेश्चंस भी दिखाऊंगा। Consumptive irrigation requirement plus leaching requirement. अब फील्ड irrigation requirement किसके बराबर होता है हमारा, ये होता है net irrigation requirement plus water application losses के, ठीक है। मतलब net irrigation requirement मतलब जितना ये पानी है ये, और इसमें हम application losses मतलब खेत में जब पानी लगाया उसमें से कुछ ग्रेविटी के थ्रू नीचे चले जाएगा तो उन losses को कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पे इनका जो रिलेशन बनता है, जो फील्ड irrigation requirement है इसका जो रिलेशन बनता है net irrigation requirement upon water application efficiency. अब ये एफिशिएंसीज जो चार हैं वो मैं भी आपको ट्रिक से बताऊंगा। और लास्ट वाला बचा हमारा gross irrigation requirement किसके बराबर होता है। देखो ये होता है field irrigation requirement plus water conveyance losses. मतलब ये किसके बराबर होगा कि फील्ड irrigation requirement और कन्वीनियंस losses कितने हैं। तो अगर इसका रिलेशनशिप देखें हम, देखो gross irrigation requirement जो है वो होता है हमारा field irrigation requirement upon efficiency of water conveyance, ठीक है, याद रखिएगा। तो सिंपली आपको याद रखना है कि कंजर्वेटिव irrigation requirement में सिर्फ फसल को कितना पानी irrigation से चाहिए, net irrigation requirement में उस पानी में हम लीचिंग रिक्वायरमेंट भी कंसिडर करते हैं, फील्ड irrigation requirement में net irrigation requirement और application losses को कंसिडर करके जितना पानी चाहिए, और gross irrigation requirement में फील्ड irrigation requirement और वाटर कन्वीनियंस losses को कंसिडर करते हैं। तो आपको बताता हूँ irrigation efficiencies के बारे में, मतलब इसी ट्रिक से आपकी ये भी याद रह जाएंगी। देखो चार तरह की एफिशिएंसीज है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती है। पहले वाटर कन्वीनियंस एफिशिएंसी। इसमें क्या होता है कि जब नहर से पानी खेत तक पहुँचता है तो उस वक्त जो पानी लॉस होता है उसको कंसिडर करके ये एफिशिएंसी आती है। एप्लीकेशन एफिशिएंसी आ गई, ठीक है, इसमें खेत में पानी जो पहुँचता है उसमें से रूट्स तक कितना जाता है, that is application efficiency. Water stored efficiency और ओवरऑल एफिशिएंसी। सबसे पहले बात करते हैं वाटर कन्वीनियंस एफिशिएंसी हमारी किसके बराबर होती है। देखो शॉर्ट में बताता हूँ, ये होता है water delivered to the field to the water delivered from reservoir or source into hundred. इस एफिशिएंसी को कहते हैं वाटर कन्वीनियंस एफिशिएंसी, यानी खेत में कितना पानी पहुंचा और रिजर्वायर से कितना पानी मतलब भेजा गया था या सोर्स से। तो फॉर एग्जांपल के लिए मान लो आ, जो खेत में है वो पानी पहुंचता है अस्सी लीटर, लेकिन जो रिजर्वायर है रिजर्वायर से भेजा गया था सौ लीटर। तो यहाँ पे आ, जो ज़ीरो पॉइंट एट है या अस्सी परसेंट जो है ये हमारी वाटर कन्वीनियंस एफिशिएंसी होगी। तो बीस परसेंट पानी, बीस लीटर पानी लॉस हो गया कन्वीनियंस के दौरान। ऐसे ही वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी की बात करें तो देखो किसके बराबर होता है, water देखो वाटर application efficiency किसके बराबर होती है, ये होता है वाटर रूट जोन में कितना after irrigation to the water deliver to the field. अब देखो ये क्या होता है कि जब हम खेत में पानी लगाते हैं कुछ पानी ग्रेविटी के थ्रू नीचे चला जाता है। तो ऊपर देखो इसी स्टेटमेंट को मैं कंटिन्यू करूंगा आपको समझाने के लिए। अस्सी लीटर पानी खेत में पहुंचा था, सौ लीटर सोर्स से आया था, अस्सी पहुंचा था। अस्सी लीटर में मानो रूट जोन में सिर्फ साठ लीटर ही पानी रुका, तो ये जो एफिशिएंसी बनती है इसको कहते हैं वाटर application efficiency. तीसरी देखो वाटर स्टोर्ड एफिशिएंसी, ये होता है वाटर, ये होता है गाइस देखो वाटर रूट जोन में irrigation के बाद, मतलब irrigation कर, करने के बाद रूट जोन में कितना पानी मौजूद है और कितना पानी चाहिए था रूट जोन को अपनी फील्ड कैपेसिटी तक फुल होने के लिए, ठीक है। ये होता है क्या, देखो फील्ड कैपेसिटी होता है हमारा किसके बराबर, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट और अवेलेबल मॉइस्चर। देखो इस पर मैंने कंप्लीट वीडियो डाली है, आप देखिएगा। तो ये एफिशिएंसी होती है रूट जोन में कितना पानी मौजूद है और फील्ड कैपेसिटी तक रूट्स को फिल करने के लिए कितना पानी चाहिए था। मान लो अब साठ लीटर पानी रूट जोन में है और उसको फील्ड कैपेसिटी तक होने के लिए चौरासी लीटर पानी चाहिए था, तो इस एफिशिएंसी को वाटर स्टोर्ड एफिशिएंसी कहते हैं। और ओवरऑल एफिशिएंसी की बात करें तो ये प्रोडक्ट होता है conveyance efficiency into water application efficiency का। तो I hope guys कि ये जो ट्रिक्स थी irrigation की ये आपको अच्छी लगी हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।